भैरव बाबा कौन है?
देखिए, भगवान भैरव जो है उनके अलग अलग स्वरूप हैं। उन्हें भगवान, वो भगवान शिव के अवतार हैं।
हम्म।
उनका जो बटुक भैरव जी जो स्वरूप है, जो बहुत सौम्य स्वरूप है, एक बाल स्वरूप में उनका दर्शन है, तो वह भगवान शिव के पंचम अवतार हैं बटुक भैरव जी। और ऐसे ही उनका काल भैरव जी का स्वरूप है, उनका शरभ आकाश भैरव जी का स्वरूप है, उनके अष्ट भैरव है, बहुत तरह के भगवान भैरव जी के स्वरूप है। इसके पीछे एक वृतांत यह है कि जब भगवान शिव माँ सती के शरीर को लेकर, जो कि उनका शरीर शांत हो चुका था, जब उन्होंने यज्ञ कुंड में अपने प्राणों की आहुति दे दी थी, जब पूरे ब्रह्मांड में विचरण कर रहे थे एक शोक की अवस्था में, तो भगवान विष्णु ने उनके शरीर के अपने सुदर्शन चक्र से इक्यावन खंड किए, जो कि अलग-अलग जगहों पर स्थापित हुए शक्तिपीठ के रूप में, जो कि जागृत शक्तिपीठ कहलाए गए। और प्रत्येक शक्तिपीठ की रक्षा करने के लिए एक एक भैरव की नियुक्ति की गई। तो हर शक्तिपीठ का एक भैरव है। तो जिस तरह से इक्यावन शक्तिपीठ है, तो उसी तरह से इक्यावन भैरव है।
सच में?
जी। तो हर शक्तिपीठ पर एक भैरव स्थापित है जो कि उस शक्तिपीठ की सदैव ही रक्षा करता है।
ओ।
और भैरव को बहुत बलशाली माना गया है। भैरव अर्थात जो भय का नाश कर दे, जो, जो काल का भी जो संहार करने की क्षमता रखने वाले भैरव हैं।
अच्छा।
तो उन्हें बहुत बलशाली माना गया है और तंत्र का देवता माना गया है।
भैरव बाबा को तंत्र का देवता माना जाता है।
जी, जी।
तो जैसे आपने बताया कि अष्ट भैरव हैं, है ना, और इक्यावन शक्तियों में अलग-अलग भैरव बाबा की जो है वो प्रतिमाएं होती हैं, वहाँ पे वो अलग-अलग भैरव प्रतिष्ठित होते हैं।
हम्म।
तो आम जो इंसान है, जो गृहस्थ जीवन में है, तो अगर वो भैरव बाबा की उपासना करना चाहता है तो उसको कौन से स्वरूप की उपासना करनी चाहिए भैरव बाबा के?
देखिए, जो बटुक भैरव स्वरूप है वो बहुत ही सौम्य है।
अच्छा।
जो भैरव जी का बटुक भैरव स्वरूप है वह एक सात आठ वर्ष के बालक के समान उनका स्वरूप है। और उनकी जो साधना है वो बहुत ही सरल है। और भैरव जी को यह माना जाता है कि बहुत कम पूजा से वह तुरंत संतुष्ट होते हैं और बहुत प्रसन्न होते हैं।
अच्छा।
एक बहुत ही जो भगवान शिव का अवतार है, तो जैसे भगवान शिव भोलेनाथ है तो उसी तरह से इनका भी स्वरूप बहुत भोला है, बहुत सौम्य है। तो उनके इस बाल स्वरूप का पूजन कोई भी गृहस्थ अपने घर में कर सकता है।
कर सकता है। आ, भैरव बाबा को शिव का अवतार माना जाता है, तो भैरव बाबा सच में शिव के अवतार हैं?
जी, भगवान शिव के पंचम अवतार है। और शास्त्रों में ऐसा भी कहा गया है कि भगवान शिव और भैरव जी में भेद करना ही पाप है।
दोनों एक हैं।
दोनों एक है।